आपके पास सबसे सस्ता प्लॉट कितने का है?
उस ज़मीन है पाँच लाख छः लाख रुपये कट्ठा।
अच्छा पाँच लाख छः लाख कट्टा का अवेलेबल है। कहने का मतलब है कि जिसका जैसा डिमांड होगा उस तरह का ज़मीन अवेलेबल है।
बहुत सारे लोग
और ये देख रहे हैं जो एक एक प्लॉट ये ये बीस धोर यानी एक कट्ठा और अगर स्क्वायर फीट में आप समझना चाहें तो सोलह से बीस स्क्वायर फीट का banjari mod हो गया। और ये ओवर ब्रिज जहाँ पे जाके डाउन हो रहा है जहाँ babloo petroliyam है सामने। अभी हम ये सामने आप देख रहे हैं babloo petroliyam. ठीक है। नमस्कार, मैं अभिषेक गोस्वामी आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने इस नए वीडियो में। दोस्तों, आप सभी बार बार कमेंट कर रहे थे, काफ़ी दिनों से आप डिमांड कर रहे थे कि प्रॉपर्टी के बारे में आप वीडियो बनाएं। गोपालगंज में हम अच्छे रेट में और बढ़िया विश्वसनीय जगह से ज़मीन कहाँ पे खरीद सकते हैं, आप सभी काफ़ी काफ़ी दिनों से कमेंट आ रहा था मेरे पास और मैं काफ़ी दिनों से इसके बारे में तलाश भी कर रहा था। चूँकि ज़मीन का जो मामला है काफ़ी आप लोग देखे, अगर लोकल होंगे तो आप सभी जानते होंगे कि बहुत जगह फ्रॉड होता है और बहुत जगह ऐसी ज़मीनें बेच दी जाती है जो एक ही ज़मीन को बार बार कई जगह लोग बेच देते हैं। तो मैं इसमें हाथ लगाना नहीं चाह रहा था, मैं इसका वीडियो नहीं बना रहा था। काफ़ी दिनों से मैं तलाश कर रहा था किसी ऐसे व्यक्ति के बारे में जो विश्वसनीय हो और जिस पे मैं विश्वास कर सकूं। ऐसी ज़मीनों की तलाश कर रहा था मैं और मुझे खुद भी ज़मीन लेना था तो मैं इस इसलिए भी तलाश कर रहा था। और आज मैं पहुंच चुका हूं गोपालगंज के banjari mod पे। पीछे आप देखेंगे यहाँ पे banjari mod है और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ एक बढ़िया साफ़ सुथरा प्लॉट जहाँ से आप खरीद सकते हैं और अच्छे रेट में ख़रीद सकते हैं और अच्छी ज़मीन जहाँ पे कोई लफड़ा नहीं हो, आप सीधे आपको माने लेके घर बना सकते हैं, कोई बात विवाद नहीं होगा। आज हमारे साथ हैं पिंकी भैया। पिंकी भैया, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आ, पिंकी भैया, सबसे पहले ये बताइए, आपको सारे लोग गोपालगंज के पिंकी भैया के नाम से जानते हैं, आपका मैं पूरा नाम क्या है?
मेरा नाम नीरज कुमार हुआ, पूर्व रोड सरस्वती सिनेमा हॉल के पास मेरा घर हुआ और हम लोग ज़मीन के काम साफ़ सुथरा करते हैं।
जी।
और हमारा प्लॉट बुलेट एजेंसी के पीछे banjari mod पे और टाउन में कई जगह मेरा प्लॉट है।
गोपालगंज में काफ़ी जगह पे प्लॉटिंग अभी चल रहा है और काफ़ी लोगों को माने बसा चुके हैं गोपालगंज में।
हाँ काफ़ी लोग
आ, तो अभी आ, हम लोग बात करने वाले हैं, आप थोड़ा सा लोकेशन दिखाइएगा। banjari mod पे ये सामने देख रहे हैं, जो सामने आप ज्ञानलोक का स्कूल है और इधर एन एच सामने एन एच अट्ठाईस है, इधर दिखाइए कितना दूर होगा यहाँ से एन एच अट्ठाईस?
एन एच करीब यहाँ से दो सौ फीट।
दो सौ फीट। और थोड़ा सा इधर दिखाइए, ये जो सामने जो नया जो एन एच बन रहा है थावे से एन एच अट्ठाईस पे जो आ रहा है बाईपास, gopalganj बाईपास जो है ये एन एच है। और यहाँ से लगभग दूरी कितनी होगी? सौ डेढ़ सौ मीटर?
डेढ़ सौ फीट।
डेढ़ सौ फीट। और ये अभी हम लोग जहाँ पे खड़ा है ये रोड दिखाइए थोड़ा सा, ये पैंतालीस फीट रोड है। ये एन एच अट्ठाईस से सीधे आप आएंगे, पैंतालीस फीट रोड है ये। और आप यहाँ से ये प्लॉट थोड़ा पीछे दिखाइए, ये प्लॉट है और मैं मैं भी यहाँ पे ये जो सामने यहाँ पे बुक किया हूँ। ये पानी देख रहे होंगे आप, पानी से आप परेशान ना होइएगा, ये बरसात का मौसम है और गोपालगंज में अगर आप ज्ञानलोक साइड में देख रहे होंगे, ज्ञानलोक का जो स्कूल के साइड में, तो सब पहले पानी हुआ करता था, अभी भी कहीं कहीं पानी है। लेकिन पीछे आप देखिए यहाँ पे घर बना के लोग रह रहे हैं, यहाँ पे दिखाइए और इस साइड पीछे में दिखाइए थोड़ा सा, वहाँ ये अंदर बहुत बहुत पहले से घर बना के रह रहे हैं। ये सर थोड़ा सा बताइए यहाँ के रोड के बारे में, यहाँ पे क्या फैसिलिटी मिलने वाली है?
यहाँ हाईवे जो थावे से जो है वो हाईवे जोड़ रहा है यहाँ पे और एनएच से ये चालीस फीट सरकारी नक्शा से रोड है और यहाँ पे कलेक्ट्रेट वगैरह आने का संभावना है।
जी। जी। जी।
सरकार ज़मीन को लॉक किया हुआ है इस ज़मीन के सौ फीट बाद
ये ये सौ फीट बाद जहाँ पे पानी वो देख रहे होंगे, पानी जहाँ पे ख़त्म हो रही है उसके आगे लॉक है, क्या प्रस्तावित है वहाँ पे?
लॉक है। वहाँ पे सरकार का प्रपोजल है, कलेक्ट्रेट आए, कचहरी अब जैसे जो सरकार यहाँ पे लाए, सरकारी संस्था
माने इधर आप तीन चीज़ें इधर पुलिस लाइन, कलेक्ट्रिएट और बस स्टैंड।
बस सर जो
अब उसमें से जो भी बने इधर, चूँकि इधर पूरा जो प्लॉट है ये लॉक है गवर्नमेंट का, और जो पुराना कलेक्ट्रेट वहाँ से हट के इधर आने वाला है, बस स्टैंड भी हो सकता है, कलेक्ट्रेट भी हो सकता है, पुलिस लाइन भी हो सकता है, जो भी हो सरकारी ज़मीन लॉक है।
भविष्य में जो है वो आएगा, सरकार लॉक है, सरकार से लॉक है।
जी, तो इसमें प्लॉटिंग जो किया गया है, मैं नक्शा आपको टेबल पे समझा दूंगा, पूरा नक्शा आप समझ लीजिएगा कैसे आप ले सकते हैं। प्लॉट बाय प्लॉट यहाँ पे बीच में रोड चौदह फीट रोड होगा।
हाँ, चार फीट अपना दिए हैं और पाँच पाँच फीट कंडीशन है, चौदह फीट का रोड हम दिए हुए हैं।
कंडीशन मीन्स बहुत सारे लोग जो बाहर से वीडियो देख रहे होंगे नहीं समझते होंगे, क्योंकि बाहर में ऐसा नहीं, गोपालगंज के सारे ज़मीनों में कंडीशन होता है, वो उसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
कंडीशन का मतलब होता है कि आपको जो एक कट्ठा ज़मीन दिया जाएगा उसमें से पाँच फीट आपको नीचे छोड़ देना होगा और ऊपर चार फीट आपको छाजा ले लेना है।
हम्म। माने नीचे छोड़ के फिर ऊपर पकड़ सकते हैं, नीचे अंदर जाने के लिए।
हाँ, नीचे
और ये मेन कॉलोनी हो जाती है, इसमें छोटी गाड़ियाँ जाने के लिए जगह चौदह फीट दो गाड़ी आ जा सकती है क्लियर से।
यही बात है।
तो ये मेन प्लॉट तो कमर्शियल टाइप का हो गया। अगर मान लीजिए समय ये रोड हो गया, या इधर एनएच हो गया, पैंतालीस फीट
ये ज़मीन ये ज़मीन कमर्शियल होगा, ये भविष्य में ये ज़मीन कमर्शियल होगा।
जी, माने नीचे में दुकानें हो सकती हैं, मार्केट हो सकता है।
हाँ हाँ जी जी।
और और क्या फैसिलिटी है भैया यहाँ पे?
यहाँ पे नज़दीक में आपका डॉक्टर का क्लिनिक है, यहाँ नज़दीक में आपका बस स्टैंड आने वाला है। नज़दीक से आप यहाँ से निकल जाइएगा, मुजफ्फरपुर निकलना हो, गोरखपुर निकलना हो, पटना निकल, बाहर से बाहर चले जाइएगा, जो टाउन में आपको जाने की ज़रूरत, भीड़ भाड़ से बच जाइएगा।
हम्म। जी, अब बिल्कुल, अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे ये जो एन एच जो थावे से आ रही है, और ये एन एच जैसे एन एच अट्ठाईस पे क्रॉस करेगी, बेतिया की तरफ ये एन एच निकल जाएगी और एन एच अट्ठाईस पे गोलंबर बनेगा।
हाँ।
तो ये मेन एक तरह कहिए कि जैसे पटना में आपने सगुना मोड़ देखा होगा, उस तरह का एक गोपालगंज से बाहर में एक गोलंबर हो जाएगा यहाँ पे, ये बाईपास का।
हाँ, जैसे करें मतलब ये जो गोपालगंज है ये नई गोपालगंज हो जाएगी, नई गोपालगंज।
नहीं गोपालगंज माने फ्यूचर ब्राइट है इधर का, फ्यूचर एकदम साफ दिख रहा है कि भाई सारा जब collectorate, police line, bus stand इधर आ रहा है और एनएच दो एनएच यहाँ पे क्रॉस करेगी, बड़ा गोलंबर होगा, तो मेन सिटी इधर डेवलप होगा।
और ये जो हाईवे है आर आर से जो उठ रहा है हाईवे, ठीक इसी प्लॉट के सामने गिर रहा है।
यहाँ पे देख रहे होंगे एन एच अट्ठाईस है ये, और ये सामने आप banjari mod हो गया और ये ओवर ब्रिज जहाँ पे जाके डाउन हो रहा है, जहाँ babloo petroliyam है सामने। अभी हम लोग हैं चंद्रा सिनेमा के पास, जो देख रहे होंगे पुराना वाला चंद्रा सिनेमा अभी बंद पड़ा हुआ है। हमारे एमएलसी आदित्य नारायण पांडे जी का घर यहीं पे है। और ये जो रोड वहाँ पे डाउन हो रहा है, जहाँ पे ओवर ब्रिज ख़त्म हो रहा है, वहाँ से लेफ्ट साइड जब अंदर जाएंगे, ये सामने आप देख रहे हैं babloo petroliyam और यहाँ पे ये जो है फ्लाई ओवर जो banjari mod वाला समाप्त होता है यहाँ पे। और यहाँ से लेफ्ट टर्न लेना है। यहाँ से ये banjari mod वाला फ्लाई ओवर यहाँ पे ख़त्म हो रहा है और यहाँ से थोड़ा सा आगे प्रस्तावित है गोलंबर बनना प्रस्तावित है, जो थावे की तरफ से जो एनएच आ रहा है, एनएच अट्ठाईस में जहाँ पे क्रॉस होगा, जो बेतिया की तरफ हाईवे जाएगी, थोड़ा सा आगे गोलंबर बनेगा वहाँ पे। और ये जो रोड आप देख रहे हैं ये 45 फीट चौड़ा है, सरकारी रोड है। और ये ऑलरेडी इस पे देख रहे होंगे खड़ंजा किया हुआ है, ईटाकरण किया हुआ है ऑलरेडी ये। और यहाँ पे ब्रह्मस्थान है, यहाँ पे काफ़ी स्पेस है। और जो प्लॉट है आप देख रहे होंगे वीडियो में कितनी दूरी है यहाँ से एनएच का, मैं नीचे उतर के सब दिखाता हूँ आपको। में जो आप यहाँ से एन एन एच पे जो flyover है आर आर मोड़ से जो शुरू हो रहा है, और ये सामने जो ये रोड आ रही है 45 फीट वाली जो रोड एनएच से निकलेगी, वहीं पे आके वो फ्लाईओवर ख़त्म हो रही है।
Are are हाँ ख़त्म हो रही है। इसलिए इसका बहुत बड़ा फ्यूचर में ये कमर्शियल ज़मीन होगा।
तो भैया बुरा नहीं मानिएगा, सबसे पहले हम साफ साफ आपसे कहेंगे कि गोपालगंज में लोग ज़मीन खरीदने से डरते हैं और जो लोकल क्षेत्र में एक ही ज़मीन को कई बार कई जगह शिकायतें आती है, कई जगह लोग केस भी लड़ रहे हैं आज भी। तो हम मैं आपसे साफ़ सुथरा, जैसे आपसे एक अलग रिलेशन हम लोग का बन चुका है, काफ़ी दिनों से मैं भी जुड़ा हूँ आपसे, तो आप कैसे व्यूअर को विश्वास दिलाएंगे कि भाई ये प्लॉट साफ़ सुथरा?
हम्म।
जैसे ये भी होता है कि भाई प्लॉट किसी और के नाम से कोई बेच दिया या एक ही प्लॉट को तीन चार लोग बेच दिए, तो इसका कैसे विश्वास दिलाएंगे?
ये ज़मीन हम लोग जिसे भी देते हैं अपना एक गॉड्स होता है और उसको पहले हम लोग ज़मीन का आप बाउंड्री करा देते हैं।
हम्म
आप पूरा इंक्वायरी बोल देते हैं कि आप पूरा पूछताछ कर इस ज़मीन के बारे में और साफ़ सुथरा हो तो लीजिए, और हम पूरा सर्टिफाइड करा के उन लोगों को ज़मीन देते हैं।
हम्म। तो ये जो आपने पूरा प्लॉटिंग कर रखा है, ये पूरा इसका मिट्टी लेवल कराएंगे?
हाँ, मिट्टी लेवल कराएंगे।
जैसे पानी देख के बहुत सारे लोग डर रहे होंगे इसमें जो दिख रहा होगा पानी, तो
नहीं नहीं, इसकी इसकी इसको पूरा मिट्टी से फिलिंग करा देंगे और जिसको जिसको दिए उसको प्लॉट उतना।
हम्म। माने ये पानी देख के घबराना नहीं है, पूरा मिट्टी बराबर के, जैसे मिट्टी का काम लगा हुआ था, ये पीछे आप दिखाइएगा, बारिश के कारण थोड़ा सा रुक रोक दिया गया है और मिट्टी का काम पूरा चल रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे कितने रेट से स्टार्टिंग है, कैसे कैसे प्लॉटिंग, मैंने कितने कितने का प्लॉटिंग आपने काटा हुआ है स्क्वायर फीट में?
यहाँ पे मैं सोलह से बीस स्क्वायर फीट का प्लॉट काटा हूँ, जिसको जितना रिक्वायरमेंट होगा उसको मिलेगा।
हम्म हम्म
और एक कट्ठा का फ्रंट चौवन फीट हो रहा है, लमसम चौवन पचपन फीट के हिसाब से हो रहा है।
मैं थोड़ा सा मैप पे आपको समझाना चाहूँगा कि प्लॉट कैसे प्लॉटिंग किया गया है वहाँ पे, ताकि आप अच्छी तरह से समझ सकें। थोड़ा सा कैमरा जूम कीजिएगा, आप यहाँ पे देख रहे हैं ये एन एच ट्वेंटी एट है और ये नॉर्थ साइड है, ये साउथ साइड है। ये एन एच ट्वेंटी एट यहाँ पे जो banjari mod वाला, banjari mod वाला जो फ्लाई ओवर है यहाँ पे जाके समाप्त हो रही है। और यहाँ से आप ये जो 45 फीट का रोड अंदर की तरफ जा रहा है और यहाँ से ये दूरी होगा प्लॉट का 200 मीटर लगभग यहाँ पे दूरी होगी। और यहाँ से प्लॉट शुरू हो रहा है, ये पूरा 22 कट्ठे का ये पूरा प्लॉट है। और ये देख रहे हैं जो एक एक प्लॉट, ये ये 20 धूर यानी ये एक कट्ठा, और अगर स्क्वायर फीट में आप समझना चाहें तो 1620 स्क्वायर फीट का ये एक प्लॉट है। ये देख रहे हैं आप यहाँ पे ये 45 फीट का रोड यहाँ तक है और यहाँ से आगे साढ़े सोलह फीट का यहाँ पे रोड है। और जो नई वाली जो एन एच बन रही है जो थावे से एन एच अट्ठाईस के पास, इस साइड से निकलेगी और ये रोड आगे जाके एन एच जो थावे वाला जो बाईपास gopalganj का जो एन एच बन रहा है यहाँ पे जाके टच करेगा। और यहाँ पे भी एन एच होगा जो यहाँ से 200 मीटर दूरी पे यहाँ पे एन एच होगा, इधर 200 मीटर, यहाँ 150 मीटर और यहाँ थोड़ा सा आगे जाके यहाँ एन एच इसको क्रॉस करेगा। फिलहाल ये रोड आप जब जमीन पे प्लॉट पे देखने के लिए पहुंचेंगे तो ये रोड आपको देखेंगे और ये रोड प्रस्तावित है और आगे जाके ये रोड भी टच करेगा, ये भी प्रस्तावित है। प्लॉट पे अंदर जाने के लिए आप देखेंगे तो ये 4 फीट जो आ, पिंकी जी हैं जो वो 4 फीट यहाँ पे रोड दे रहे हैं जिन्होंने प्लॉट किया हुआ है। और 4 फीट के बाद कंडीशन रहेगा उसमें, इधर से आपको 5 फीट छोड़ के बनाना है और इधर से ये जो प्लॉट वाले हैं इनको 5 फीट छोड़ के बनाना है। और ऊपर में जब आप ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे जाएंगे तो ऊपर में आप 4 फीट आप कवर कर सकते हैं, 4 फीट ये ऊपर पकड़ सकते हैं, 4 फीट ये आप छज्जा निकाल सकते हैं। यानी नीचे में ये रोड जो है ये 14 फीट का रोड हो जाएगा, 5 फीट इनको छोड़ना है, 5 फीट इनको, 4 फीट जो प्लॉट किए हुए हैं वो जो आ, जो मैंने पिंकी जी हैं वो 4 फीट दे रहे हैं। यानी 14 फीट का जो रोड ये अंदर की तरफ होगा, ये रोड होगा एक रोड, और उसके बाद ये प्लॉट इधर फेस होगा, इसका ये साउथ फेस होगा, ये नॉर्थ फेस होगा, और बीच में रोड यहाँ पे 3 रोड अंदर में देख सकते हैं। ये एक एक कट्ठे का जो लास्ट में है ये 10 दूर का है, 10 दूर का ये लास्ट वाला प्लॉट। तो ये पूरा नक्शा आप देख रहे हैं। और इसके बाद जो ये एरिया है ये पूरा गवर्नमेंट ने लॉक कर रखा है। यहाँ पे बस स्टैंड और माने बस स्टैंड या पुलिस लाइन या क्या बोलते हैं कलेक्ट्रिएट, तीनों चीज प्रस्तावित है इसी एरिया में। यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा गवर्नमेंट ने जमीन लॉक कर रखा है। यहाँ पे बस स्टैंड भी हो सकता है, पुलिस लाइन भी हो सकता है और इस साइड में कलेक्ट्रिएट भी हो सकते हैं। यानी तीनों चीज उधर बनना है और पूरा गवर्नमेंट ने लॉक कर रखा है। अब इस प्लॉट के बगल में क्या बनता है ये आने वाले दिन में हम लोग देख पाएंगे, लेकिन इसको गवर्नमेंट ने लॉक कर रखा है। एक कट्ठा मान लीजिए यहाँ पे कितने बजट रेट क्या होगा इसका?
यहाँ स्टार्टिंग प्राइस हमारा है यहाँ तीस लाख से, और आगे बहुत सी ज़मीन है जो तीस का होगा, बत्तीस का होगा, पैंतीस का होगा, कोई चालीस का भी है, जैसा होगा वैसा।
माने जैस जो जैसा फैसिलिटी है, कॉर्नर पे थोड़ा सा महंगा होता है, पीछे में थोड़ा सस्ता होता है, आप सभी समझ रहे हैं।
हाँ हाँ।
और मेन है कि ये कमर्शियल एक कॉलोनी बनने वाली है। कमर्शियल यहाँ पे जो जितने भी फ्लैटें बनेंगी तो आ, मैंने शुरुआत यहाँ से होने वाला है। ये आप फिर से एक बार थोड़ा दिखाइए, ये ये जो दीवार दिख रहा है यहाँ से और जहाँ तक गवर्नमेंट का ज़मीन लॉक किया गया है, पूरा एरिया कितना का है टोटल?
गवर्नमेंट ये तो अभी लगभग बाईस कट्ठा का है।
बाईस कट्ठा का पूरा ये प्लॉटिंग किया गया है।
और और जो भी लेंगे डेवलप करेंगे, पीछे और ज़मीन लिए हुए हैं, सब डेवलप करेंगे।
हम्म। लेने के लिए जो लोग इच्छुक हैं, जो वीडियो में देख रहे हैं, जिनको लेना हो, वो आपसे कैसे संपर्क करें? माने वो पैसे कैसे देना होगा आपको, कैसे वेरीफाई कर सकते हैं ज़मीन को, थोड़ा डिटेल में बताइए।
तो जो लेंगे वो हमसे बात करेंगे, मेरा नंबर रहेगा मोबाइल का, उससे बात करेंगे, जिसका जिस जिस ज़मीन का जैसे कंडीशन होगा उसको उनको जानकारी दी जाएगी।
हम्म। हम्म। अच्छा, बाकी पेपर वगैरह अवेलेबल करा देंगे, वो आज जाके पूछताछ कर सकते हैं।
हाँ पेपर वगैरह जो भी होगा सब अवेलेबल कराएँगे।
गोपालगंज में ही यहाँ के जो ये बंजारी एरिया है, गोपालगंज में ही यहाँ के कर्मचारी बैठते हैं, आप जाके उनसे संपर्क करके पूरा डिटेल ले सकते हैं।
हाँ। हाँ पूरा डिटेल लीजिए, पूरा जांच कीजिए।
और एक चीज़ और हम आपसे जानना चाहेंगे, जैसे यहाँ तक तो हम देख रहे हैं कि घर बन गए हैं, यहाँ लोग रह रहे हैं, पीछे में जो दिखाइएगा यहाँ पे लोग रेंट पे भी रह रहे हैं। तो मैं ये जानना चाहूँगा आपसे कि ये जो एरिया है, क्या बोलते हैं, मैंने सिटी में आता है, नगर निगम में?
ये नगर निगम में नहीं है, ये पंचायत में है।
हम्म। पंचायत में, तो पंचायत में है तो इसका रजिस्ट्री खर्च भी कम आएगा।
रजिस्ट्री खर्च कम आएगा।
सोलह सौ स्क्वायर फीट जो आप बता रही हैं एक कट्ठा, उसका कितना लगभग कितना?
यहाँ एक कट्ठा का सोलह सौ बीस स्क्वायर फीट लगभग एक लाख रुपया कट्ठा खर्चा आता है।
एक लाख रुपए खर्च आ सकते हैं। तो मेरा दिखाने का मकसद ये था कि आप आसानी से यहाँ इनसे संपर्क कर सकते हैं और आप जितना लेना हो आपको, माने दस धुर, दस धुर माने मान लीजिए आठ सौ स्क्वायर फीट भी ले सकते हैं, जितना रिक्वायरमेंट हो उतना ज़मीन ले सकते हैं।
और जिसका जितना रिक्वायरमेंट होगा,
अभी तो हम लोग बात कर लिए ज़मीन के बारे में, मैं ऐसे ही थोड़ा सा <laughs> जनरल नॉलेज के लिए आपसे पूछना चाहूँगा कि अभी तक आपने कितने लोगों का घर बसा दिया है गोपालगंज में?
नहीं नहीं, लमसम एक हज़ार परिवार मैंने बसा दिया है।
एक हज़ार परिवार को गोपालगंज में बसाना बहुत बड़ी बात होती है और विश्वास है इन पे लोगों का, तभी ये एक हज़ार घर बसा चुके हैं। आप मिलेंगे तो आपको पूरा जानकारी पता चलेगा। और कहीं भी गोपालगंज में अगर ज़मीन खरीदने आ रहे हैं तो किसी से पूछेंगे भी तो भाई एक बड़ा नाम है, ब्रांड बन चुके हैं गोपालगंज के लिए। और इसीलिए मैं ज़्यादा टाइम ले रहा था इसके बारे में वीडियो बनाने के लिए, ताकि ताकि कोई ऐसा आदमी मिले जिस पर मैं ट्रस्ट कर सकूँ। और आपकी विश्वास के लिए मैं बता रहा हूँ कि ये सामने यहाँ पे जब आएंगे आप प्लॉट लेने तो यहाँ पे मेरा भी घर बनना हुआ दिखेगा। जब ये पानी ख़त्म होगा तो मैं भी यहाँ पे बुक किया हूँ। और और भी आगे आप विश्वास अगर चाहते हैं तो मैं चाहूँगा कि जो कैमरे के पीछे हैं मेरे बड़े भैया वो आएँ और ज़मीन आप बुकिंग के लिए या ज़मीन में पैसे के लेन देन में कुछ भी अगर विश्वास की बात होती है, जैसे पिंकी भी आप है ही हैं, और अगर बाहर से हैं, अगर आप मेरे पे ट्रस्ट कर रहे हैं तो हमारे बड़े भाई मनन गोस्वामी जी आपके साथ रहेंगे और मेरा यहाँ पे प्लॉट बुक हो चुका है और आपका भी बुक कराने में मदद करेंगे। आप चाहें तो विश्वास के लिए इनके साथ ले सकते हैं या डायरेक्ट पिंकी भैया से भी संपर्क कर सकते हैं।
बिल्कुल, हम लोग ढूंढते ढूंढते बहुत पता करते करते पता चला कि गोपालगंज में अगर ज़मीन लेना है तो पिंकी जी से मिल सकता है, वो भी साफ़ सुथरा, कहीं विवादित नहीं, एकदम साफ़ सुथरा ज़मीन आपको यहाँ मिलेगा।
लगभग दो साल से हम लोग ज़मीन की तलाश कर रहे थे।
और इससे ज़्यादा क्या कहना है, चूँकि हम ये पीछे जो प्लॉट देख रहे हैं वो हम लोग लिए हैं यहाँ पे, तो इससे <laughs> आगे तो कहा नहीं जा सकता है।
और लगभग दो साल से हम लोग तलाश कर रहे थे ज़मीनों के बारे में और काफ़ी खोजबीन के बाद हम लोगों ने डिसाइड किया कि यहाँ पे लेना चाहिए, ये लोकेशन ठीक है। अच्छा फाइनली पिंकी भैया, हम आपसे जानना चाहेंगे कि जो रेट आपने बताया है, कुछ उसमें नेगोशिएट कुछ ऊपर नीचे हो सकता है कि नहीं?
टेबल पर बैठने के बाद जो भी बात होगी, जो होगा, हो सकता हाँ बातचीत करने पे होगी।
माने ज़मीन के लेन देन में ऊपर नीचे हो सकता है कुछ बातचीत करने पे। ठीक है तो आ, बुक करने के लिए क्या करना होगा? मान लीजिए कोई अगर बाहर है, कोई अगर टाइम लेना चाहते हैं आपसे बुक करके चाहता है कि भाई प्लॉट बिकने से पहले हम बुक कर लें और पैसे का थोड़ा सा टाइम दे दें,
तो जब बात करेंगे, जैसी जिस स्थिति में होगी उसको जानकारी दी जाएगी और बुक करनी होगी तो दस हज़ार रुपया टोकन मनी अकाउंट में डालेंगे और उनकी वो प्लॉट बुक कर दी जाएगी।
बुक कर सकते हैं, उनको टाइम दे दिया जाएगा कि भाई इतने दिन में पैसा दे दीजिए, रजिस्ट्री से पहले टोटल पैसा देना होगा।
इतना दिन हाँ रजिस्ट्री के पहले टोटल पैसा देना होगा।
ठीक है, हम आपसे आशा करते हैं कि जो भी हमारे द्वारा हमारे व्यूअर आएँ आप तक तो उनका सहयोग करें, उनको उनका भी घर बसाएं।
और जो ज़मीन है बुलेट एजेंसी के पीछे जो है, बहुत बड़ा प्लॉट लिया गया एन में है।
जी, आपके पास सबसे सस्ता प्लॉट कितने का है?
मेरे पास सबसे सस्ता प्लॉट जो है वो दूर दूरी है, यहाँ से पाँच किलोमीटर दूर है, वो सब ज़मीन है पाँच लाख छः लाख रुपये कट्ठा।
अच्छा, पाँच लाख छः लाख कट्टा का अवेलेबल है। कहने का मतलब है कि जिसका जैसा डिमांड होगा उस तरह का ज़मीन अवेलेबल है।
बहुत सारे लोगों का इन्वेस्टमेंट पर्पज से भी रहता है।
बाकी मुझे ये प्लॉट अच्छा लगा तो मैंने सोचा कि आप सभी को दिखाना चाहिए। तो फ़िलहाल के लिए मैं आप सभी से इस वीडियो में विदा चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि अगर आपका प्लान है कि आप जब gopalganj में ज़मीन लें और यहाँ पे घर बनवाएं तो इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिलेगा, इससे अच्छा ज़मीन आपको नहीं मिलेगा। बाकी धीरे धीरे जितना तेज़ी से gopalganj फैल रहा है आपको आ, बहुत आगे जाना पड़ेगा ज़मीन लेने के लिए अगर अभी आप देरी करते हैं तो। फिलहाल मैं आप सभी से विदा चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप कमेंट करके बताएं कि आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा और हमारे लिए कोई सुझाव हो तो उसे भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। शेयर कीजिएगा तो और लोगों तक ये वीडियो पहुँचेगी और जो ज़रूरतमंद होंगे, जिनको ज़मीन खरीदना होगा, वो इस वीडियो का लाभ ले सकते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।